हेलो, स्वागत है आपका मेरे चैनल Babli saini59 पर। आज मैं अनारकली सूट की कटिंग करने वाली हूँ। उसके लिए हमारा माप होगा, लंबाई होगी चालीस इंच, छाती चौंतीस, कमर बत्तीस, हिप अठारह, बाजू चौदह। और इसके लिए हमें लंबाई हो है हमारी बयालीस, उसमें दो प्लस करना है। उसके बाद चोली की चौदह इंच निकाला है, चवालीस में तो चौदह गए तीस। अब हमने स्कर्ट की लंबाई लेनी है तीस। देखो, पहले हमने फोल्ड कर लिया तिकोना करके, और अब हमने कपड़े में पहले कमर माप लें। इसके बाद हमने तीस इंच की स्कर्ट निकालनी है सर्कल में। ये तो कमर का निशान हो गया, तो ये देखो तीस ये है, तो ऊपर से ऊपर से तिकोनिया पे निशान लगाना है, इससे गोलाई अच्छी तरह से बन जाएगी। सारे में चारों तरफ तीस तीस पे निशान लगा दें। ये आराम से निशान लग गए। अब इसकी कटाई कर ले मैं, ये इसकी कटाई होगी, कमर की भी कटाई कर ले। कमर अठारह है ही तो अठारह पे लेना, क्योंकि ये रेब में कपड़ा है, यो बधेगा, तो इस हमारी थोड़ा सा कम लेना पड़ा है पहले ही। इसके बाद चोली के कपड़ा कम है और ये बनाना इसमें एडजस्ट करना है। लंबाई है चौदह लेनी, चौदह बनानी है तो चौदह से थोड़ी सी ऊपर ले लेनी है। तो वो तो अपने हिसाब से कोई पंद्रह भी पहनना, कोई तेरह भी पहनना, कोई चौदह पहनना, अपने हिसाब से। ये मुड्डा की तीरे की ये निशान लगा कर अपनी फिटिंग का निशान लगा के जो भी अपनी फिटिंग है उसके हिसाब से इसकी कटाई करेंगे। कटाई करने के बाद फिर दूसरी चोली का भी निकाल लेंगे। ये देखो, ये इसकी कटाई, ये मुड्डा की कटाई करने के बाद तीरे की कटाई कर दी। इसमें प्लेट भी डालेंगे, वो बाद में जब सिलाई करेंगे उसके बाद बताऊंगी। ये कपड़ा बहुत कम रह गया, इसमें हमने बाजू निकालनी है, वो तो डिजाइन निकाल कर एडजस्ट कर लेंगे। जितनी जिस तरह पे बाजू निकालनी हो तो करनी पड़ेगी एडजस्ट, डिजाइन बना कर कोई भी अपना कर लेंगे। ये दूसरी चोली, एक आगे की एक पीछे की, दोनों चोली ये होगी।
बहुत ही आसान तरीके से स्कर्ट की, गाउन की ये सब कटिंग बताऊंगी। बहुत ही आसान तरीके, जिसने भी नहीं आती होगी ना वो भी आराम से सीख लेगा, इतने आसान तरीके से बताऊंगी। भाई उलझाना तो मैंने आता नहीं, पर आराम तो बहुत अच्छे। ये देखो कपड़ा बहुत कम बच रहा है, इसमें हमने बाजू का डिज़ाइन बनाकर बाजू की पूरी करनी है। अब हम नीचे का इसका इनर का कपड़ा है ये काटेंगे, स्कर्ट के नीचे का ये एक जैसा करके जितनी लंबाई है हमारी उस हिसाब से लेके तिकोने में बिछा लिया, ये बिछा लिया। अब इसके ऊपर ये कपड़ा रख दिया और जितनी इसकी लंबाई है ये देखो, जितनी इसकी लंबाई उस हिसाब से हमने दो इंच कम करना है। ये जितनी ये लंबाई है इसकी उससे दो इंच कम, क्योंकि ये मुड़ जाएगा उसका पिको होगी और ये थोड़ा सा ऊंचा ही इनर तो ऊंचा लगेगा। ये इसकी कटाई कर दी। बहुत आसान तरीके से बताऊंगी बिल्कुल ही। अब इसकी कमर की भी कर दे कटिंग। देखो दो इंच ऊंचा है थोड़ा सा इनर, ये इसकी कटिंग होगी। अब देखो ये खोल के इस तरह का हो जाएगा, क्योंकि ढाई मीटर कपड़ा है, ढाई मीटर कपड़े में इस तरह हैवी बन जाएगा फुल। ये देखो ये स्कर्ट हो जाएगी और ये इसकी चोली हो जाएगी। और बाजू तो सिलाई करते वक्त उसका डिज़ाइन बनाओगे, उसके बाद एडजस्ट करेंगे। अब ये इनर चोली का लगा कर जिस तरह इनर बिछा कर उसके ऊपर चोली रख के वैसे कर दो। जो पहली बार बनाओगे उसके लिए तो बहुत आसान तरीके तो बताऊंगी, बहुत आसान तरीके से। मेरी कटाई देख कर जिसने ना भी सिलाई आती होगी ना वो भी सीख लेगा। ये देखो ये होगी ना एक जैसी। और चोली में हमने कॉटन का कपड़ा लगाया है क्योंकि वो गर्मियाँ में उसमें खाओगा शरीर ने। ये दूसरी चोली की भी कटाई ये होगी, रखे आराम से। देखो कितनी आराम से कटाई हो जाएगी। स्कर्ट की होगी, उसके इनर की होगी और ये चोली की कटाई होगी। इतने आराम से कटाई हो जाओगी। आज के भाग में सिर्फ कटाई कटाई, कल इसकी सिलाई की वीडियो डालूंगी। ये देखो ये बाजू तो इतना ही कपड़ा है, बाजू की सिलाई की कल डालूंगी।